Rajesh Khanna के इन घटिया गलीच लफ्ज़ों ने moushumi chatterjee के दिल को भीतर तक छील दिया। उनका मन तो किया कि राजेश खन्ना के गाल पर जड़ दें जोर का। उन्होंने आंखें तरेर कर कहा, किसी की जिंदगी की पूरी कहानी को केवल एक वीडियो में समेट देना मुश्किल है। मुश्किल है, नामुमकिन नहीं। आज मैं आपके लिए bollywood की फर्स्ट एवर मैरिड डीवा कही जाने वाली मशहूर actress moushumi chatterjee की जिंदगी की पूरी कहानी लेकर आया हूं। जिस इंडस्ट्री में आज के दौर में शादी के बाद एक्ट्रेसेस का करियर खत्म हो जाता है, उस इंडस्ट्री में 70 के दशक में बाल विवाह और कम उम्र में मां बनने के बाद कैसे हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस बनी moushumi chatterjee. सुपरस्टार राजेश खन्ना ने कैसी घटिया गलीच हरकत की moushumi chatterjee के साथ, और फिर moushumi chatterjee ने कैसे लिया राजेश खन्ना से उसका बदला। moushumi chatterjee के चमचमाते bollywood करियर को क्यों खत्म कर दिया मशहूर एक्ट्रेस Rekha ने? क्या है moushumi chatterjee और उनकी प्यारी बेटी पायल की हत्या की कहानी? ऐसे तमाम सवालों के जवाब आपको मिलेंगे सिर्फ इस एक वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। moushumi chatterjee का जन्म 26 अप्रैल सन 1955 को पश्चिम बंगाल के कोलकाता में हुआ था। बहुत कम लोगों को मालूम है कि moushumi chatterjee का असली नाम moushumi chatterjee है ही नहीं। उनका असली नाम है इंदिरा, इंदिरा चटर्जी। प्यार से इंदू कहकर बुलाते थे उनके पिताजी प्रणतोष चट्टोपाध्याय, जो कि एक आर्मी ऑफिसर थे। बाद में उन्होंने रेलवेज में भी नौकरी की। उनकी मां के बारे में कहीं कोई जानकारी नहीं मिलती। moushumi chatterjee की एक बड़ी बहन और एक छोटा भाई था। मौसमी बचपन से ही बहुत चुलबुली थी। बालों में दो चोटी किए, कंधे पर बस्ता टांगे, सहेलियों के साथ खिलखिलाते, अपना एक अजीब बड़ा सा दांत दिखाते वो हर रोज स्कूल जाया करती थी। और हर रोज उन्हें स्कूल में दाखिल होते और स्कूल से निकलते देखा करते उनके स्कूल के बगल अपने घर की छत पर खड़े रहने वाले तरुण मजूमदार, जो कि बंगाली सिनेमा के मशहूर डायरेक्टर थे। एक दिन तरुण मजूमदार ने स्कूल से निकलती moushumi chatterjee को रोका और उनसे पूछा, मेरी फिल्म में काम करोगी? दरअसल तरुण मजूमदार उन दिनों बालिका वधू नाम की फिल्म बनाने वाले थे और इस फिल्म में बालिका वधू के किरदार के लिए उन्हें मौसमी बिल्कुल ठीक लगी। मौसमी उन्हें लेकर अपने पिता के पास पहुंच गई। अब उनके पिताजी एक सख्त आर्मी ऑफिसर, उन्होंने कहा, अरे नहीं, हमारी बेटी अभी फिफ्थ क्लास में पढ़ती, ये फिल्म शिल्म में काम थोड़ी करेगी।
मौसमी के पिता को मनाने का जिम्मा लिया तरुण मजूमदार की पत्नी संध्या रॉय ने। संध्या रॉय जो कि खुद बंगाली सिनेमा की एक मशहूर अदाकारा थी। अब संयोग ऐसा कि मौसमी के सख्त पिता खुद संध्या रॉय के बहुत बड़े फैन थे। अब अपनी फेवरेट एक्ट्रेस की बात को टाल ना सके, उन्होंने इजाज़त दे दी। जब संध्या रॉय फीस के तौर पर मौसमी के पिता को 2000 रुपये देने लगी तो उन्होंने हंसते हुए उन्हें वापस लौटा दिए और बोले, उसे संभालने के लिए आप लोगों को इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तरुण मजूमदार और संध्या रॉय को उनकी इस बात का मतलब नहीं समझ आया। धीरे-धीरे समझ आने लगा। दरअसल पहले दिन तो मौसमी ने शूटिंग को बहुत एंजॉय किया, लेकिन दूसरे दिन से उन्हें एक टीनेज लड़की के तौर पर दिखाने के लिए टाइट ब्लाउज, साड़ी, ज्वेलरीज पहनाई जाने लगी, जो मौसमी को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। शूटिंग के चक्कर में उन्हें खेलने का समय नहीं मिल रहा था, जो उन्हें बहुत बुरा लग रहा था। चार पांच दफा तो मौसमी सेट से भाग गई, शूटिंग करने से मना कर देती, कोई कुछ कह देता तो रोने लगती। तरुण मजूमदार इतना तंगा गए, इतना उकता गए कि संध्या रॉय से बोले, फिल्म जैसी शूट हो रही है होने दो, वैसे भी मैं इसको रिलीज नहीं करने वाला, सारे नेगेटिव्स जला दूंगा। वो तो फिर संध्या रॉय ने उन्हें बहुत कन्विंस किया, समझाया और आखिरकार साल 1967 में बालिका वधू रिलीज हुई और इतनी बम्पर हिट हुई, इतनी बम्पर हिट हुई कि इस फिल्म ने अपनी प्लेटिनम जुबली सेलिब्रेट की। तरुण मजूमदार तो हार्ट अटैक के मारे मरने वाले थे। इसी फिल्म की शूटिंग के दौरान मौसमी से मिले bollywood और बंगाली सिनेमा दोनों के मशहूर म्यूजिक कंपोजर हेमंत कुमार, जो कि अपनी एक फिल्म प्रोड्यूस कर रहे थे। उन्होंने मौसमी से पूछा कि क्या वो उनकी भी फिल्म में काम करेंगी, लेकिन फिल्म शूटिंग के झंझटों से परेशान मौसमी अब स्कूल में पढ़ाई करना चाहती थी। उन्होंने मना कर दिया। लेकिन इस मुलाकात के जरिए हेमंत कुमार और moushumi chatterjee के पिता के बीच बहुत अच्छी दोस्ती हो गई। उन्हीं दिनों बंगाल में दुर्गा पूजा का उत्सव शुरू हो गया। मौसमी दुर्गा पूजा देखना चाहती थी, लेकिन अब तक वो इतनी मशहूर हो गई थी कि ऐसी भीड़-भाड़ वाली जगहों पर जाने के लिए हेमंत कुमार ने उन्हें ज़रा मना किया। बम्बई में हेमंत कुमार ने अपना दुर्गा पूजा सजवाया था। मौसमी के पिता से बात कर उन्हें दुर्गा पूजा दिखाने के लिए हेमंत कुमार मौसमी को लेकर बम्बई चले गए।
अब हेमंत कुमार तो मौसमी को दुर्गा पूजा दिखाने के लिए बंबई ले गए थे, मगर एक गॉसिप मैगजीन ने इस खबर को कुछ यूं छाप दिया कि मौसमी हेमंत कुमार के साथ बंबई उनके परिवार में गई हैं। कहीं इसका मतलब ये तो नहीं कि हेमंत कुमार के बेटे जयंत से मौसमी की शादी होने वाली है। और पता नहीं कैसे धीरे-धीरे ये खबर पूरे मीडिया में कुछ इस तरह फैली जैसे जंगल में आग। जब ये खबर मौसमी की बुआ के कानों में पड़ी तो उन्होंने मौसमी के पिता को फटकार लगाते हुए कहा कि क्या ज़रूरत थी उन्हें मौसमी को हेमंत कुमार के साथ उनके घर भेजने की। मौसमी की बुआ को लग रहा था कि इससे मौसमी की बहुत बदनामी हो रही है। जब हेमंत कुमार को ये पूरा बखेड़ा मालूम चला तो उन्होंने कहा कि क्यों ना इस अफवाह को सच में तब्दील कर दिया जाए। कुछ दिनों बाद वाकई में moushumi chatterjee की हेमंत कुमार के बेटे जयंत कुमार के साथ सगाई कर दी गई। जब मौसमी नाइन्थ क्लास में थी तब एक बार फिर उन्होंने पढ़ाई के साथ-साथ परिणीता और एखानी जैसी दो तीन फिल्मों में काम कर लिया। जब मौसमी टेंथ क्लास में थी तो उनकी बुआ बहुत बीमार हो गई, इतना कि सब जान गए कि उनके पास अब चंद दिन ही बचे हैं। लेकिन मौसमी को मालूम नहीं था कि उनकी बुआ की आखिरी ख्वाहिश उनकी ज़िंदगी को हमेशा के लिए बदल देगी। उनकी बुआ की ख्वाहिश थी कि वो मौसमी को शादीशुदा देखना चाहती हैं। अब ये कैसे संभव हो सकता था? मौसमी की शादी असंभव थी क्योंकि मौसमी की उम्र अभी 18 साल की नहीं हुई थी, मौसमी माइनर थी। हालांकि जब हालात ये हो गए कि कुछ भी हो ये करना ही करना है और संभव ही है, तब हेमंत कुमार ने अपने जुगाड़ से मैरिज सर्टिफिकेट में मौसमी की उम्र 7-8 बरस बढ़वा दी और इसके बाद 15 साल की moushumi chatterjee की हेमंत कुमार के बेटे जयंत कुमार के साथ शादी हो गई। हालांकि मौसमी के मुताबिक उन्हें इस शादी से कोई खास परेशानी नहीं थी क्योंकि सगाई और शादी के बीच के इस वक्त के अंतराल में उन्हें जयंत से प्यार हो गया था। शादी के बाद 15 साल की मौसमी अपने ससुराल बंबई चली गई, साथ में दहेज लेकर। दहेज में क्या था? एक गुड़ियों का घर, उनका प्यारा पालतू कुत्ता और उनकी एक सहेली जो उनके साथ वहां 2-3 साल रही। चूंकि उनके ससुर bollywood के एक बड़े म्यूजिक कंपोजर थे, इसलिए उनके घर पर bollywood पर्सनैलिटीज का आना जाना अक्सर लगा रहता था। एक ऐसे ही दिन उनके घर पर आए मशहूर bollywood डायरेक्टर शक्ति सामंत। वहां उन्होंने मौसमी को देखा। बातचीत के दौरान उन्होंने मौसमी से कहा कि उन्हें तो फिल्मों में काम करना चाहिए, अगर वो राज़ी हों तो वो उन्हें अपनी अगली फिल्म अनुराग में हीरोइन के तौर पे कास्ट करना चाहते हैं।
उनके पति जयंत और ससुर हेमंत ने भी उन्हें इनकरेज किया कि अगर उनका मन हो तो इसमें कोई समस्या नहीं है। मौसमी ने शक्ति सामंत का ऑफर कबूल कर लिया, लेकिन जब उन्हें मालूम चला कि फिल्म में उन्हें एक अंधी लड़की का किरदार निभाना है तो वो घबरा गईं। उन्होंने शक्ति सामंत से कहा कि वो ये किरदार नहीं कर पाएंगी। शक्ति सामंत ने उनसे कहा कि वो उन्हें एक ब्लाइंड स्कूल ले जाएंगे, वहाँ दूसरे अंधे लोगों को ऑब्जर्व कर वो अपने आप को ट्रेन कर लेंगी, लेकिन इससे पहले ज़रा एक मुहूर्त शॉट हो जाए। मुहूर्त शॉट में मौसमी को दो पेज का डायलॉग बोलना था। जब शॉट खत्म हुआ तब मौसमी ने देखा सेट पर मौजूद सारे लोग उनके लिए तालियां बजा रहे हैं और शक्ति सामंत उनकी ही ओर आ रहे हैं। शक्ति सामंत ने उनके पास आकर कहा, तुम्हें तो ब्लाइंड स्कूल ले जाने की ज़रूरत ही नहीं, तुम तो बस अपनी नेचुरल एक्टिंग करो। हालांकि इस फिल्म की शूटिंग के दौरान शक्ति सामंत को एक डर भी था। डर ये कि उस ज़माने में शादी के बाद एक्ट्रेसेस का करियर ख़त्म हो जाता था और मौसमी तो अपना डेब्यू ही शादी के बाद कर रही थी, तो शक्ति सामंत को शक था कि पता नहीं ऑडियंस उन्हें एक्सेप्ट करेगी कि नहीं। लेकिन साल 1972 में रिलीज़ होने वाली फिल्म अनुराग सुपर हिट साबित हुई। पहली ही फिल्म के इतना हिट हो जाने से उनके पास फिल्म ऑफर्स की कतारें लग गईं। उसी साल 1972 में मौसमी ने bollywood के दो बड़े सितारों के साथ काम किया, Amitabh Bachchan के साथ फिल्म बेनाम और राजेश खन्ना के साथ फिल्म हमशक्ल। साल 1973 में मौसमी ने film Roti Kapda Aur Makaan में काम किया। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान फिल्म में हीरो और साथ-साथ डायरेक्शन का जिम्मा संभाल रहे मनोज कुमार मौसमी से ज़रा खफा हो गए। उसका कारण था कि फिल्म की शूटिंग के दौरान ही मौसमी प्रेग्नेंट हो गई। इस वजह से उनकी शूटिंग में बहुत दिक्कत हुई और ख़ास तौर से उनकी रेप सीन की शूटिंग में। इसकी शूटिंग के दौरान मौसमी की हालत ख़राब हो गई। दरअसल शूटिंग के दौरान उन पर बहुत सारा आटा गिर गया, आटा उनके बालों में फंस गया, पसीने से तरबतर थीं, इतना अनकंफर्ट महसूस होने लगा कि रोने लग गईं। मुंह में आटा चला गया जिसकी वजह से उन्हें उल्टी हो गई। रात 10 बजे मौसमी अपने घर लौटी और रात के 2 बजे तक उनकी नौकरानी उनके शरीर और बालों से आटा साफ करती रही। उनके ज़रा फूले हुए पेट के कारण ही हाय हाय ये मजबूरी गाना ज़ीनत अमान पर फिल्माना पड़ा, वरना स्क्रीन प्ले के मुताबिक ये गाना मौसमी पर फिल्माया जाने वाला था। और इसमें तो कुछ नहीं हुआ। फिल्म जहरीला इंसान की एक सीन की शूटिंग के दौरान मौसमी प्रेगनेंसी की हालत में गिर पड़ी, बेहोश हो गई। प्रोड्यूसर पुत्ताई कनागल के तो छक्के छूट गए कि बाप रे, कहीं मौसमी या उनके होने वाले बच्चे को कुछ हो ना जाए। तुरंत उन्हें हॉस्पिटल ले जाया गया। वो तो शुक्र है कि मौसमी भी ठीक थी और उनके होने वाले बच्चे को भी कोई नुकसान नहीं हुआ। इसके बाद मौसमी और जयंत की एक बेटी हुई जिसका नाम मौसमी ने रखा पायल। मौसमी के मुताबिक जब पायल का जन्म हुआ तब भी वो लगभग माइनर ही थी। इसी वजह से उनकी गायनिकोलॉजिस्ट ने उनसे कहा कि उसके हॉस्पिटल में पहली बार एक बच्ची के बच्ची हुई है। मौसमी के मुताबिक उस वक्त एक माँ होने के नाते वो बहुत ही इमेच्योर और इम्पेशेंट थी। उनके पास अपने खिलौने थे। पायल शरारत में उनके खिलौने तोड़ देती तो उनका भी मन करता कि वो भी पायल के खिलौने तोड़ दे। इसी दौरान मौसमी नैना, कच्चे धागे, गुलाम बेगम बादशाह, उस पार, नाटक, बदला, मजाक, दो झूठ, जिंदगी, हत्यारा, स्वर्ग नरक, फूल खिले हैं गुलशन गुलशन, काबुली वाला, अब क्या होगा और आनंद आश्रम जैसी फिल्मों में एक के बाद एक लगातार काम कर रही थीं और bollywood की one of the highest paid actress बन गई थीं। वैसे तो सभी एक्टर्स के साथ मौसमी की जोड़ी अच्छी जमती थी, लेकिन विनोद मेहरा के साथ उनकी जोड़ी की बात निराली थी। विनोद मेहरा और moushumi chatterjee की जोड़ी को दर्शक बहुत पसंद करते थे। इसी वजह से इन दोनों ने तकरीबन 10 से ज़्यादा फिल्मों में साथ काम किया। अब जब ऑन स्क्रीन जोड़ी इतनी अच्छी लगती थी तो दोनों के बीच ऑफ स्क्रीन रिश्ते क्या हैं, इस पर बात तो होनी ही थी। लिहाजा कई फिल्मी मैगजीन्स में विनोद मेहरा और moushumi chatterjee की अफेयर की खबरें छपने लगी। हालांकि मौसमी के मुताबिक वो ऐसी खबरों से ज़्यादा परेशान नहीं होती थी, क्योंकि उन्हें आदत थी आए दिन किसी न किसी फिल्म मैगजीन में अपने अफेयर की खबर पढ़ने की, कभी इसके साथ तो कभी उसके साथ। एक बार तो उन्होंने एक फिल्म मैगजीन में देखा कि उनकी और संजीव कुमार की अफेयर की खबर छपी है और उसके चंद पेज के बाद ही जितेंद्र के साथ उनके रोमांटिक रिलेशनशिप की पड़ताल की गई थी। एक के साथ दो दो अफेयर। मौसमी के मुताबिक ये सही है कि उनके और विनोद मेहरा में बहुत गर्मजोशी थी, लेकिन वो सिर्फ दोस्ती थी और कुछ नहीं। मौसमी को फिल्मी मैगजीन्स में छपती ये रिपोर्ट्स बुरी नहीं लगती थी, लेकिन सुपरस्टार राजेश खन्ना की उनसे कही गई वो बात उन्हें बहुत बुरी लगी जिसके जरिए राजेश खन्ना ने उनकी इज्जत पे कीचड़ उछाला था। दरअसल एक मुलाकात में राजेश खन्ना ने मौसमी से कहा, मौसमी एक बात बताओ, पायल किसकी बेटी है, जयंत बाबू की या विनोद बाबू की? विनोद बाबू से उनका मतलब विनोद मेहरा से था। राजेश खन्ना के इन घटिया गलीच लफ्ज़ों ने moushumi chatterjee के दिल को भीतर तक छील दिया। उनका मन तो किया कि राजेश खन्ना के गाल पर जड़ दें एक जोर का, उन्होंने आंखें तरेर कर कहा, काका पहले आप एक बात बताइए, आपकी दोनों बेटियां डिम्पल और रिंकी आपकी ही बेटी हैं या ऋषि कपूर की? राजेश खन्ना टुक्कल हो गए। मौसमी के मुताबिक उसी दिन से राजेश खन्ना के लिए उनके दिल में इज्जत गिर गई। मशहूर एक्टर शशि कपूर को तो मौसमी अंकल अंकल कहकर बुलाती थी। वो तो अनाड़ी फिल्म की शूटिंग के दौरान शशि कपूर ने उनसे कहा कि वो फिलहाल उन्हें अंकल कहकर मत बुलाएं, क्योंकि उन दोनों के बीच एक रोमांटिक सीन शूट होने वाली है और यहाँ आसपास कुछ फैंस भी मौजूद हैं। मशहूर एक्टर संजीव कुमार के साथ मौसमी की बॉन्डिंग का लेवल तो यहाँ तक बढ़ गया था कि संजीव अक्सर रात को मौसमी ही के घर में खाना खाते थे। कई बार तो ऐसा होता कि मौसमी अपने पति जयंत के साथ कहीं बाहर जा रही होती और तब संजीव आ जाते। जब उन्हें मालूम चलता कि मौसमी जयंत के साथ बाहर जा रही हैं तो वापस ना लौटते। मौसमी से कहते, अच्छा तुम बाहर जा रही हो, चलो कोई बात नहीं, बस अपनी नौकरानी से कह दो कि ज़रा कुछ नॉनवेज बना दे, फ्रिज में फ़िश तो है ना। और फिर इसके बाद मौसमी और जयंत की अनुपस्थिति में संजीव कुछ नॉनवेज खाते, ड्रिंक करते, अपने साथ लाई हुई कुछ फिल्मों की कैसेट्स देखते और घर चले जाते। हालांकि जब साल 1978 में मौसमी की दूसरी बेटी मेघा का जन्म हुआ तो मौसमी उसके कामों में बहुत व्यस्त रहने लगी। वैसे भी मेघा जन्म से ही बहुत कमज़ोर थी, इसलिए मेघा पर उन्हें खासा तरजीह देनी पड़ती थी। और ऐसे में एक रात संजीव बड़ी देर से आए। इतनी रात में संजीव को देख मौसमी का पारा चढ़ गया। मौसमी ने संजीव को फटकारते हुए कहा, आप क्या यहाँ पर खाना खाने आते हैं? और अगर आते हैं तो अपने ड्राइवर के हाथों डब्बा भिजवा दिया कीजिए, हम आपका खाना घर पहुंचा देंगे। मौसमी का ये रौद्र रूप देख जयंत चौंक गए और संजीव तो उल्टे पांव चुपचाप लौट गए। साल 1980 मौसमी की ज़िंदगी में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है, क्योंकि इसी साल मौसमी ने राजेश खन्ना के साथ फिल्म भोला भाला में काम किया। भोला भाला फिल्म की शूटिंग के दौरान मौसमी का अपनी को एक्ट्रेस रेखा के साथ झगड़ा हो गया। झगड़े की वजह थी फिल्म का पोस्टर। दरअसल रेखा चाहती थी कि फिल्म के पोस्टर पर पहले उनका नाम लिखा जाए और मौसमी चाहती थी कि पहले उनका नाम लिखा जाए। दोनों के ईगो टकराने लगे। मौसमी ने कहा, क्या वो छोटी हीरोइन है? तो रेखा ने कहा, इसमें क्या शक है, ये तो पूरी दुनिया जानती है। फिल्म के प्रोड्यूसर थर-थर कांपने लगे कि कहीं रेखा या मौसमी में से किसी ने भी प्रोजेक्ट से वॉकआउट कर दिया तब तो उसके सारे पैसे ही डूब जाएंगे। लेकिन शुक्र है कि दोनों ने अपना काम पूरा किया। लेकिन रेखा मौसमी के साथ हुए अपने इस झगड़े को भूली नहीं।
कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसी के बाद सडनली मौसमी को फिल्में कम मिलने लगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक ऐसा रेखा के कारण हो रहा था। ये रेखा की साजिश थी, बतौर हीरोइन मौसमी के चमचमाते करियर को डिमोलिश करने की साजिश। मौसमी के मुताबिक इंडस्ट्री में उनका कोई सपोर्टर नहीं था, किसी भी बड़े हीरो की गुड बुक में वो नहीं थी। बहुत सी हीरोइंस उन्हें रूड और प्राउडी समझती थी। इसी वजह से इंडस्ट्री में किसी ने भी मौसमी का साथ नहीं दिया, बल्कि कुछ जलनखोरों ने तो रेखा का साथ दिया, जिससे बतौर हीरोइन मौसमी के चमचमाते करियर को तगड़ा डेंट लगा। पूरी सिचुएशन को अपने हाथों से बाहर निकलता देख मौसमी ने एक फैसला किया। उन्होंने इंडस्ट्री से 3-4 सालों का गैप ले लिया। लिहाजा साल 1982 में रिलीज़ होने वाली फिल्म अंगूर moushumi chatterjee की बतौर फुल फ्लेज्ड हीरोइन आखिरी फिल्म बन गई, क्योंकि साल 1986 में जब मौसमी bollywood में वापस लौटी तब एक कैरेक्टर एक्ट्रेस बनकर। वतन के रखवाले, घर एक मंदिर, परम धर्म, वक्त की आवाज़, आग ही आग जैसी फिल्मों में कैरेक्टर एक्ट्रेस के तौर पर भी लोगों ने उन्हें पसंद किया। साल 1990 में मौसमी ने film Ghayal में काम किया। घायल की शूटिंग के दौरान sunnydeol यानी हमारे जो सन्नी पाजी हैं, ये अपने काम को लेकर बहुत अनसीरियस थे। सेट पर बैठे-बैठे घंटों फोनियाते रहते थे। इसी वजह से मौसमी को अपनी शूटिंग में बहुत प्रॉब्लम होती थी। एक दिन तो सनी ने हद पार कर दी। मौसमी और सनी की साथ की एक सीन थी और मौसमी सुबह से ही सीन के लिए बिल्कुल तैयार होकर बैठी थी, लेकिन सनी टाइम पर पहुंचे ही नहीं। मौसमी इंतज़ार करती रही, इंतज़ार करती रही। एक तो सनी आए बहुत लेट से और आने के बाद रिहर्सल या शूटिंग की बजाय फिर से फोनियाने लग गए। अब पानी मौसमी के सर से ऊपर बहने लगा था। वो तुरंत सनी के पास गई, उनके हाथ से फोन छीना और उन्हें फटकारते हुए बोली, अगर ऐसे ही करना है तो छोड़ दो एक्टिंग, जाओ पंजाब में खेती बाड़ी करो, कम से कम धर्म जी का नाम तो बदनाम मत करो। मौसमी की इस डांट से सनी के हाथ पांव ढीले हो गए। वो तुरंत भागकर कैमरे के सामने पहुंच गए, लेकिन अब मौसमी ने वो सीन करने से ही इनकार कर दिया, क्योंकि मौसमी के मुताबिक sunnydeol जैसे लापरवाह एक्टर के साथ वो काम करना ही नहीं चाहती थी। फिर डायरेक्टर ने उन्हें बहुत मनाया, सनी ने उनसे बहुत माफ़ी मांगी, वादा किया कि अब वो ऐसा कभी नहीं करेंगे। तब मौसमी उनके साथ सीन करने को राजी हुई। 90 के दशक में भी मौसमी ने घर परिवार, संतान, जल्लाद और आ अब लौट चले जैसे फिल्मों में काम किया।
साल 2006 में उन्होंने फिर से फिल्मों में वापसी की और bollywood, हॉलीवुड और द जापानीज वाइफ जैसी फिल्मों में काम किया। साल 2015 में उन्होंने पीकू फिल्म में काम किया। इस फिल्म में Amitabh Bachchan के साथ उनकी बॉन्डिंग और सेल्फ में moushumi chatterjee की अदाकारी की बहुत तारीफ हुई। साल 2017 में मौसमी की ज़िंदगी में एक बहुत बड़ी दुर्घटना घट गई। मौसमी की बड़ी बेटी पायल को पता नहीं कैसे बचपन से ही टाइप 1 डायबिटीज़ था। अप्रैल साल 2017 में पायल की तबीयत बिगड़ गई, इतनी कि हॉस्पिटल जाने की नौबत आ गई। फिर ठीक होकर वापस घर आ गई, लेकिन हॉस्पिटल आना जाना लगा ही रहा। नवंबर 2017 को एक बार फिर से तबीयत बिगड़ गई और इस बार इतनी कि हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ा, वो भी 5-6 महीनों के लिए। अप्रैल 2018 को हॉस्पिटल ने पायल को होम ट्रीटमेंट के लिए डिस्चार्ज किया, लेकिन पायल अब जिंदा नहीं थी, जिंदा लाश बन गई थी। वो कोमा में थी। नवंबर 2018 को बॉम्बे हाई कोर्ट में moushumi chatterjee और उनके पति जयंत कुमार ने एक पिटीशन डाली। पिटीशन में उन्होंने पायल के पति यानी अपने दामाद डिक्की सिन्हा पर यह इल्ज़ाम लगाया कि वो उनकी बेटी का ठीक तरह से ख्याल नहीं रख रहे हैं। डॉक्टर्स ने कहा था कि पायल की रोज़ फिजियोथेरेपी होनी चाहिए, मगर डिक्की नहीं करवा रहे हैं। डॉक्टर्स ने पायल का जैसा डाइट चार्ट बनाया था ताकि धीरे-धीरे पायल की नली उनके मुंह से बाहर निकले और धीरे-धीरे हाथों से खाना शुरू करें, लेकिन डिक्की उन्हें वैसी डाइट नहीं दे रहे हैं। यहाँ तक कि डिक्की ने पायल की केयरिंग स्टाफ और नर्सेस को भी निकाल दिया है। मौसमी और जयंत ने अदालत से सिफारिश की कि कोर्ट डिक्की सिन्हा को आदेश दे कि वो पायल की हेल्थ कस्टडी उनके पेरेंट्स यानी मौसमी और जयंत को दे। इस मामले पर फिर डिक्की ने अपना पक्ष रखा। बॉम्बे हाई कोर्ट ने फैसला दिया कि ये परिवार के बीच का आपसी मसला है, साथ मिल बैठकर इसे सॉर्ट आउट कर लें। 13 दिसंबर साल 2019 को पायल की मौत हो गई। पायल के मरने के बाद moushumi chatterjee ने पीसी में कहा कि वो अपने दामाद डिक्की सिन्हा पर पायल की हत्या के तहत मुकदमा करेंगी। फिर डिक्की मीडिया के सामने आए और डिक्की ने कुछ चौंकाने वाली बातें बताई। डिक्की के मुताबिक साल 2010 में जब से पायल और उन्होंने लव मैरिज की थी, तभी से पायल के साथ मौसमी के संबंध खराब हो गए थे। और जब साल 2017 में कुछ बिजनेस से रिलेटेड मनमुटाव हुए, उसके बाद तो रिश्ते और बिगड़ गए। डिक्की के मुताबिक मौसमी पायल से बहुत नफरत करने लगी थी। पिछले 5 महीनों में मौसमी पायल से मिलने केवल 5 बार ही हॉस्पिटल आई, वो भी केवल 5 मिनट के लिए। डिक्की के मुताबिक उन्होंने सैकड़ों एसएमएस, सैकड़ों कॉल्स की, लेकिन पायल के अंतिम संस्कार में मौसमी ने फिर भी शिरकत नहीं की। डीके के मुताबिक अब वो दुनिया के सामने उन्हें बेइज्जत करने और उनकी छवि खराब करने के आरोप में moushumi chatterjee पर मानहानि का मुकदमा करेंगी। मुकदमा किसने किया, मुकदमा हुआ कि नहीं, कौन जीता कौन हारा, इसके बारे में अभी तक कोई जानकारी सामने नहीं आई है। अभी इसी साल मई में अपने एक नए इंटरव्यू में मौसमी कहती हैं कि पायल का गुजर जाना उनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा हादसा है। वो आज भी उस हादसे से नहीं निकल पाई हैं।